फिल्म devara का एक सीन था जहां पर Jr NTR हमें ऊपर पहाड़ से चार-चार भरे हुए कंटेनर को नीचे धक्का देते हुए दिखाई देते हैं और यहां पर Jr NTR इन भरे हुए कंटेनर को इतना स्मूथली खिसकाते हैं कि लगता है कि ये कंटेनर किसी लोहे के नहीं बल्कि थर्माकोल के बने हुए हैं। लेकिन एक तरफ से जहां Jr NTR धक्का दे रहे थे तो दूसरी तरफ से चार-पांच लोग और इसको रोकने का भी प्रयास कर रहे थे, लेकिन उन लोगों के साथ में ही Jr NTR उस कंटेनर को इतनी स्मूथली खिसका रहे थे कि ये सीन देखने के बाद ऐसा लगा था कि वाकई में मैं साउथ की फिल्म देखने के लिए ही आया हूँ। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि इस सीन को आपको फिल्म के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया जाता है। एक्चुअली यहाँ तक पहुँचने के पहले फिल्म में devara का जो किरदार है उसको इतना बिलीवेबल बना दिया जाता है कि ऑडियंस को ये लगने लगता है कि अगर devara है तो वो ऐसा जरूर कर सकता है। मैं अभी-अभी devara देखकर ही आ रहा हूँ और एक लाइन में अगर इसका मैं रिव्यू आपके लिए करूँ तो ये पूरी तरह से एक मांस मसाला और पैसा वसूल फिल्म है, जिसे देखते हुए मतलब मैंने तो बहुत ज़्यादा एंजॉय किया है। मतलब पिछली काफ़ी फिल्मों के बाद devara एक ऐसी फिल्म लगी है जो देखकर ये लगा कि हाँ, पैसे आपके बर्बाद तो नहीं होंगे। इस वीडियो में हम devara का पूरी तरह से स्पॉइलर फ्री रिव्यू आपके लिए करेंगे, तो आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि ये फिल्म आपको देखने जानी चाहिए या नहीं। देखिए, devara की अगर मैं एक ओवरऑल कहानी के बारे में बात करूं तो इसमें कुछ बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है, मतलब ये बहुत ही सिंपल सी कहानी है। लेकिन इस कहानी को जिस तरह से आपके सामने रखा जाता है इसका एग्जीक्यूशन बहुत ही ज़बरदस्त है। ये फिल्म अपने स्टार्टिंग सीन से ही बिल्कुल पेस पकड़कर चलती है और इंटरवल तक बिल्कुल ऐसे ही हाई नोट पर चलती ही जाती है, जहां फर्स्ट हाफ में हमें Jr NTR और सैफ अली खान के कई बेहतरीन सीन देखने के लिए मिलते हैं। और इसकी अगर लंबाई की बात करें तो ये फिल्म लगभग दो घंटे पचास मिनट की है, लेकिन ये इतनी कसी हुई लगती है इसके फर्स्ट हाफ में कि कहीं पर भी डिप मोमेंट नजर नहीं आते हैं। Jr NTR और सैफ अली खान एक साथ पर्दे पर देखने में बहुत अच्छे लग रहे थे और इन दोनों के बीच की केमिस्ट्री भी साफ-साफ नजर आ रही थी। इसके फर्स्ट हाफ में पूरी कहानी सेट कर दी जाती है और हमें कई बेहतरीन एक्शन सीन भी देखने के लिए मिलते हैं। लेकिन इसके पूरे फर्स्ट हाफ में मैं Janhvi Kapoor को ढूंढ रहा था जो मुझे कहीं पर भी नजर नहीं आई। लेकिन इसके फर्स्ट हाफ में पूरी तरह से हाई वोल्टेज एक्शन और ड्रामा है, हीरोइन का दूर दूर तक कोई भी रोल नहीं है। और देखा जाए तो इंटरवल तक Jr NTR और सैफ अली खान बिल्कुल पूरी तरह से छाए रहते हैं। और इसमें Janhvi Kapoor को देखकर ऐसा लगता है कि पूरी तरह से उन्हें बस इसमें ग्लैमर के लिए रखा गया है, उनका कोई इंपॉर्टेंट रोल ही नहीं है। लेकिन इसके सेकंड हाफ में Jr NTR और Janhvi Kapoor के ऊपर एक गाना फिल्माया गया है और इसमें Janhvi Kapoor बहुत ही खूबसूरत लग रही हैं। और वैसे अगर पूरी फिल्म में देखा जाए तो Janhvi Kapoor को ना तो कोई बेहतरीन डायलॉग्स और वैसे सीन दिए गए हैं। इसके अलावा जितने भी डायलॉग Janhvi Kapoor इसमें बोलती हैं और उनके हमें क्लोजअप शॉट देखने के लिए मिलते हैं तो वो देखकर ऐसा लगता है कि मानो Janhvi Kapoor अपने लिप्स से पता नहीं तेलुगु या तमिल में चला रही हैं और हमें सुनाई हिंदी में दे रहा है। हालांकि पता नहीं ऐसा क्यों था, Janhvi Kapoor वैसे तो हिंदी में ही बोल रही होंगी, लेकिन उनके लिप्स यहाँ पर डायलॉग्स से मैच नहीं हो रहे थे।
और चलो दूर के शॉट में तो ये नोटिस नहीं होता है, लेकिन पास वाले शॉट में ये काफ़ी वियर्ड लग रहा था। इतने हाई वोल्टेज फ़र्स्ट हाफ़ के बाद में सेकंड हाफ़ जैसे ही स्टार्ट होता है तो लगभग 20 मिनट के लिए फ़िल्म थोड़ी डिप हो जाती है। हालाँकि वैसे अगर देखा जाए तो ये ठीक भी था, क्योंकि फ़र्स्ट हाफ़ में इतना एक्शन हमें देखने के लिए मिलता है तो सेकंड हाफ़ की स्टार्टिंग काफ़ी लाइट मोमेंट से होती है और 15 से 20 मिनट के काफ़ी लाइट सीन रखे गए हैं। Jr NTR और सैफ अली खान के बीच में अखाड़े में हमें हैंड टू हैंड लड़ाई दिखाई जाती है, जो देखने में बेहतरीन लगती है। वैसे सैफ अली खान का नेगेटिव रोल में क्या ही कहना मतलब वो एकदम छा जाते हैं। Jr NTR सीरियस सीन में और एक्शन सीन में अपने एक्सप्रेशंस इतने बेहतरीन देते हैं कि उनके ऊपर ये बहुत अच्छे लगते हैं। इसके अलावा इसका इंटरवल ब्लॉक भी बहुत ही ज़बरदस्त रखा गया है। इसके अलावा इसके क्लाइमैक्स में हमें एक ट्विस्ट भी देखने के लिए मिलता है। हालाँकि वैसे अगर देखा जाए तो फ़िल्म की कहानी यहीं पर खत्म होती हुई नज़र आती है, लेकिन फिर भी इसके मेकर्स इसके दूसरे पार्ट के लिए एक ट्विस्ट छोड़ देते हैं। और सच कहूँ तो यहाँ पर यह ट्विस्ट कुछ कुछ बाहुबली टाइप का ही रखा गया है। इसके अलावा इसमें जो अंडर वाटर एक्शन सीक्वेंस रखे गए हैं या Jr NTR के जो सार्क के साथ में सीन है वो देखने में काफ़ी अच्छे लग रहे थे। और जिस तरह से इसमें समुद्र किनारे ये मछुआरों के गाँव दिखाए जाते हैं, यहाँ पर इनके बीच में पॉलिटिक्स दिखाई जाती है, ये काफ़ी बेहतरीन तरीके से दिखाया है, जिसको आप वाकई में काफ़ी एंजॉय करेंगे। सैफ अली खान इसमें हमें दो लुक्स में नज़र आते हैं, पहले वाले लुक में वो हमें छोटे बालों में नज़र आते हैं और वो अच्छे लग रहे थे। और जब सेकंड हाफ़ में कहानी आगे बढ़ती है तो इसमें हमें सैफ अली खान का बड़े बालों वाला लुक दिखाई देता है और ये भी उनके ऊपर बहुत अच्छे से सूट हो रहा था। फ़िल्म का एक्शन काफ़ी हद तक बिल्कुल वैसा ही टिपिकल साउथ की फ़िल्मों के जैसा ही रखा गया है कि जहाँ हीरो सौ सौ लोगों को भी एक बार में मार देता है। लेकिन आप यकीन मानिए कि Jr NTR के साथ में कुछ समय बाद ये सीन आपको बिलीवेबल लगने लगते हैं। इसके अगर गानों की बात करें तो हिंदी डब्ड वर्जन में वैसे तो इसका कोई भी गाना सुनने लायक नहीं है, लेकिन इसमें हमें Jr NTR का बेहतरीन डांस देखने के लिए मिलता है जो देखने में मज़ा आ रहा था। तो ओवरऑल फ़िल्म devara काफ़ी अच्छी फ़िल्म है जिसको आप थिएटर में काफ़ी एंजॉय करेंगे। हालाँकि इसके कई एक्शन सीन थोड़ी वायलेंट भी हैं तो शायद बच्चों के साथ में ये आपको सूट ना होगी। और अगर दोस्तों के साथ में आप ये फ़िल्म देखने के लिए जा रहे हैं तो आप डिसअपॉइंट होकर तो वापस नहीं आएँगे। लेकिन मुझे लगता है कि इसके सेकंड पार्ट के लिए थोड़ी और ज़्यादा हाइप बनाने के लिए कुछ सीन और दिखाने चाहिए थे। तो मेरी तरफ़ से फ़िल्म devara को 3.5 आउट ऑफ़ 5 स्टार। तो अगर आप में से किसी ने ये फ़िल्म देख ली है तो आपको ये कैसी लगी थी, और अगर आपने ये फ़िल्म नहीं देखी है तो इसको आप एक बार ज़रूर देखिए। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो उसको प्लीज़ लाइक करके मुझे इस बात का जवाब ज़रूर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और नई फ़िल्म के रिव्यू के साथ में।